कैसे हो भाई सभी प्यारे प्यारे साथियों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल teachers adda पर। मैं हूं आयुष चौहान। एक बहुत ही बेहतरीन खेल कोर्ट में खेला गया जिसका की रिजल्ट जो है वो लिखित अक्षरों में बाहर आ गया है। तो भर्ती तो हो रही है, 27,000 पदों पर हो रही है, लेकिन कुछ जरूरी बातें जो आपके मन में सवाल आ रहे होंगे, क्या उस समय के बीएड डिग्री धारक जो मान्य थे क्या वो अभी भी मान्य रहेंगे? एज रिलैक्सेशन क्या होगा? क्या भर्ती 2 महीने में होगी कि नोटिफिकेशन 2 महीने में आएगा? क्या चीज हो रही है अगले 2 महीने में? इन सभी चीजों के लिए चलते हैं इस कोर्ट ऑर्डर की तरफ और बहुत मजेदार तरीके से इसे आसान भाषा में आप लोगों को मैं समझाता हूं कोर्ट ने कैसे कान खींचे। Uttar Pradesh में जब भी शिक्षक भर्ती आई है कोर्ट के आदेश पर आई है, 68,500 और 69,000। और भगवान की दया से ये वाली भर्ती भी आप ये मत सोचना सरकार देगी, कोर्ट खींच के लेगी सरकार पे से। देखो क्या होता है, 68,500 वैकेंसी पे नोटिफिकेशन दिया जाता है जिसमें सिर्फ 41,556 कैंडिडेट्स क्वालिफाई करते हैं, उन्हें नौकरी दे दी जाती है। उसके बाद सरकार 69,000 पदों पर दोबारा भर्ती कराती है। इन 27,000 पदों को जो बचे थे नहीं इंक्लूड करती है, नॉट इंक्लूडेड। ठीक, सिंपल सा पहले तो बताया कोर्ट ने प्यार से, कोर्ट अभी जो है सरकार को <laughs> इस आदेश में देखो कैसे मजे ले रहा है कि आगे कोर्ट कहता हमने इनसे पूछा बोर्ड से और स्टेट से कि why, why another ATRE has not been held after 2018, कि असिस्टेंट टीचर रिक्रूटमेंट एग्जाम, सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा काहे नहीं कराए सरकार? तो सरकार कहती है कि कुछ कानूनी दाव पेच में फंस गए थे। बहुत बढ़िया, 6 साल से तुम कुछ कानूनी दाव पेच में फंसे हो, बताते भी नहीं है कि देर बाद सम लिटिगेशन पेंडिंग की कुछ दिक्कतें आ गई थी। जैसे कई बार ऑफिस में लेट नहीं पहुंचते कि कुछ परेशान हो गए थे, रास्ते में पंचर हो गया था, कुछ तो दिक्कत ही नहीं आ पाए। भाई कुछ से काम नहीं चलेगा। आगे कोर्ट ने कह दिया वी सी नो जस्टिफिकेशन, आप जो बता रहे हैं हमें तो इसमें कोई जस्टिफिकेशन नजर नहीं आता, इसलिए एटीआरई आपको कराना पड़ेगा दोबारा और रेलेवेंट रूल्स पे करवाना पड़ेगा। यही सारा खेल छिपा हुआ है बीएड वालों के लिए, एज रिलैक्सेशन वालों के लिए। इसमें मैं एंड में समझाता हूं। अब the said examination should be held at the earliest and decision with regard to holding ATRE shall be taken within a period of 2 months. आप 2 महीने के अंदर ये डिसीजन लेके हमें बताइए कि कब करवा रहे हैं आप रिक्रूटमेंट एग्जाम, कब शिक्षक भर्ती हो रही है। तो जो मैंने पहले कहा था कि कहीं वर्बल आदेश दिया होगा ना और बाइंडिंग नहीं किया होगा, टाइम बाउंड नहीं किया होगा, तो सरकार फिर बच जाएगी। अब नहीं बचेगी। अब कहा है 2 महीने के अंदर आप बताओ हमें कब करवा रहे हो परीक्षा, कब आएगी बारात। आगे चलते हैं।
इसके साथ ही ये भी कहा, एक पॉइंट और मजेदार है कि सरकार बचने का एक तरीका भी छोड़ दिया कोर्ट ने कि चलो भर्ती ना भी करवाओ, आप इसके लिए ना कि क्यों नहीं करवा पा रहे भर्ती हमें मत बताना, आप जो है इश्तिहार छाप देना एक अखबार में। कैसे कि if there is any legal legal मतलब कोई आपके पास कारण है, ये नहीं कि हमारे पास तो जो है जी कानूनन, ये कि हमारा तो रेशियो सेम हो गया था जी, हमारा तो ये हो गया, हमने तो तब से बच्चों को स्कूलों में एडमिशन ही नहीं लेने दिया, हमें तो ज़रूरत ही नहीं, ये सब चीज़ें नहीं। लीगल अगर आपके पास कोई कारण है कि जी उस कोर्ट केस की वजह से नहीं करवा रहे जी, हमारे पास तो ये दिक्कत आ गई इस वजह से नहीं करवा पा रहे, अगर ऐसा है तो पहले की तरह नहीं कि विधानसभा में चुपचाप बता दिया, अब की बार क्या करना पड़ेगा आपको अपनी इस चीज का जो आप हल्का सा बेशर्मी दिखाते हुए सरकार अगर करेगी तो हिंदी के और अंग्रेजी के अखबार में दोनों भाषा में बताना पड़ेगा कि क्यों नहीं करवा रहे हो, पूरे Uttar Pradesh को बताना पड़ेगा और Uttar Pradesh के साथ साथ इसे पूरा भारत पढ़ेगा कि क्यों नहीं करवा रहे हो। जो बीएड वाले बच्चे हैं, देखो इसमें लिखा है कि एटीआरई जो है वो रेलेवेंट रूल्स के आधार पर होना चाहिए, ठीक, लेकिन उसमें अब क्योंकि पद पहले हैं तो एज रिलैक्सेशन और सारी चीजें 2023 अगस्त के बाद बीएड को बाहर किया गया, उससे पहले के पद हैं। अगर आप लोगों को उस बेसिस पर यह भर्ती करानी है तो रखना पड़ेगा, लेकिन इस चीज की आजादी कहीं ना कहीं कोर्ट ने सरकार के ऊपर छोड़ी है कि आप कंसिडर कर लें। अब कंसिडर करेंगे या नहीं करेंगे वो एक भाई अलग चीज है। देखो जैसे रिलैक्सेशन ऑफ एज है या रूल्स में जो भी कंसिडरेशन करना है, herein shall be consider as far as it may be permissible as per the law, कि कानून के हिसाब से अगर आप कर सकते हैं तो कर लीजिए, अदरवाइज नहीं। मतलब अब ये सरकार के विवेक पर है और सरकार चाहे तो उस समय के नियमों के आधार पर भर्ती करा सकती है, अन्यथा छूट दे सकती है, नहीं सिर्फ वन टाइम छूट, कुछ तो छूट दे सकती है, क्योंकि इससे बहुत लोग प्रभावित हुए थे, अभी भी बहुत लोग प्रभावित हैं। तो एज और बीएड ये सरकार के खेमे में कोर्ट ने गेंद डाल दी है कि आप देखो क्या करना है, एज पर लो अगर आप कर सकते हो तो कर लो। दूसरी चीज, भर्ती क्या दो महीने में हो रही है? नहीं, दो महीने में बताना है कब करवा रहे हैं। तीसरी चीज, भर्ती जरूर होगी। इस बेरोजगारी वाले माहौल में योगी जी किस मुंह से ये इश्तिहार अखबार में निकलवा देंगे कि हम नहीं भर्ती करवा पाएंगे, ये तो बिल्कुल नहीं हो पाएगा। लोग उसके स्क्रीनशॉट घुमा देंगे इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप चारों तरफ, बीएड वाले नियमों को लेकर और इन चीजों को लेकर। हम भी चाहते हैं कि सभी छात्र एक तरीके से एक साथ संगठित रहें, तो आप लोग नीचे गूगल फॉर्म भरकर अपनी जानकारी जो है साझा कर सकते हैं। अगर इन केस कोई ऐसी जरूरत पड़ती है तो हम लोग और आप लोग तैयार रहेंगे सही चीजों को सही तरीके से अपनी मांग को आगे पहुंचाने के लिए, क्योंकि हमारे यहाँ कब क्या होता है आपको भी पता है। झारखंड में आईआईटी का सिलेबस दे दिया था, दबाव में ही जाकर चेंज हुआ है। जो बच्चे तैयारी करना चाहते हैं, अब सुपर टेट के बैचेज में जुड़ना चाहते हैं, स्क्रीन पे नंबर है, आप फोन कर सकते हैं बैचेज में जुड़ने के लिए। पढ़ना शुरू कर दीजिए। अब ये सारी चीज़ें जो हैं अपनी रफ्तार से चलती रहेंगी, कोर्ट केस हटना लगना, अब ये सब उथल पथल चलेगी, लेकिन सिलेक्शन उसे नहीं मिलेगा जो इन सारी न्यूज़ को सुन रहा था। सिलेक्शन उसका होगा जो पढ़ रहा था। तो पढ़ना शुरू कीजिए। फ्री पढ़ना चाहते हैं, ऐप डाउनलोड कीजिए, free classes, free test series, सारी चीज़ें आपको मिलेंगी, नीचे लिंक है। और अगर आप बैचेज में जुड़ना चाहते हैं तो स्क्रीन पे फोन नंबर है। Bye bye, take care.